कॉंग्रेस पार्टी नए लोगों को नए आइडियास को हडल करती है कॉंग्रेस पार्टी का मैनिफेस्टो पिछले 30 साल से एक ही आदमी बना रहा है अगर उस आदमी के आइडिया में दम होता तो कॉंग्रेस पार्टी 42 और 52 पे थोड़ी आदमी मैं सुबह शाम वैल्ट क्रियेटर्स को गाली नहीं दे सकता मेरे में उतनी ताकत नहीं है मैं सनातन के विरोध के नारे नहीं लगा सकता और मैं भगवान राम की प्रान प्रतिष्टा में नहीं जाने वाले पापियों के साथ एक शन भी खड़ा नहीं हो सकता मोदी जी ने राजनिती को एक नया परस्पेक्टिव दिया है राजनिती को एक जन सेवा से जोड़ा है क्या कुछ दवा था देखिए जब चार तारिक को मैंने कॉंग्रेस पार्टी के प्रात्मिक सदस्याता से इस्तिफा दिया उस दिन से मैं कह रहा हूं कि मैंने कॉंग्रेस के हर शिर्ष नेता को जाके बोला कि साथ सनातन का विरोध देश में हो रहा है उसको हम अपनी मौन स्विक्रती नहीं दे सकते राम मंदिर की प्रान प्रतिष्टा पर जाने का जो न्योता ठुकराया गया है वो पositल प्लस मैनस हो सकते हैं पर यह एक तरह का पाप है और जब से प्रभुष राम की प्रान प्रतिष्टा में नहीं जाने का कॉंग्रेस ने निर्ने लिया उसके बाद से मैंने कॉंग्रेस की और से टीवी पर बैठना और प्रेस वारता करना बंद कर दिया मैंने कॉंग्रेस के हर सीष नेता को जाके कहा कि साथ सूबे से शाम wealth creators को जो आप गाली बोलते हैं उसको बंद करना चीए wealth creators कोई पाप नहीं करते हैं अपनी मैनत से, अपने आइडिया से, अपने कैपिटल से पैसा कमाते हैं, तो देश को भी फायदा होता है, रोजगार का भी श्रजन होता है। एर इंडिया को एक पर्टिकुलर बिजनस समू ने खरीदा, कॉंग्रेस पार्टी ने उसका विरोध किया। एक बिजनस समू के CEO ने सरकार की तारीफ कर दी, कॉंग्रेस पार्टी ने उस बिजनस समू की एकवा भी विरोध किया। और अडानी और अंबानी को तो सूबे से शाम गालियां दी जाती है। मैंने स्वयम ने अडानी के खिलाफ प्रेसवारता की, पर जब सेबी ने अडानी को क्लीन चिट दे दी, तो उसके बाद मैंने अडानी के बारे में एक भी वक्तव ये देना उचित नहीं समझा। कॉंग्रेस के शीष निताओं को भी मैंने ऐसा कहा, कि जब सबसे बड़ी मार्केट रेगुलेटर जो है सिकुरिटी और एक्सचेंज बोर्ड ऑफ इंडिया, उसने जब अडानी को क्लीन चिट दे दी, तो अब हमें बस करना चाहिए। तो सूबे से शाम एक ही चीज सनातन का विरोत करो, भगवान राम की प्राण पतिष्टा में नहीं जाने कर नियोते को अस्विकार करो, अडानी, अंबानी और कोई भी इतने सैकडो स्टार्ट अप है, जो यूनिकॉन बन चुके हैं, क्या हम उनको गालिया दे हैं, क्या व महिने तक मैं हर सीष्ट नेता के पास ये इस्यूज लेके जाता रहा, और मैंने ये भी कहा कि हर प्रती वर्ष में बजट पर अपनी प्रेस वारता करता हूँ, इस साल भी मुझे बोला, तो मैंने का जब तक भगवान राम के दर्शन करने कॉंग्रेस पार्टी का हमने रखी और चौथा एक और मैं उस चिठी में भी उस चीज का विबरण है कि कॉंग्रेस पार्टी नए लोगों को नए आइडियास को हडल करती है, मैंने कॉंग्रेस पार्टी जोइन करी जब उनके 42 सांसत थे, पर मैंने सोचा देश की सबसे पुरानी पार्टी में लोगों की नए आइडियास की एस्पिरेशनल इंडियास को इंडिया के लोग के महत्रो कांक्षा को समझने की ताकत होगी, तो मैं आपको उधारन देता हूँ, कॉंग्रेस पार्टी का मैनिफेस्टो पिछले 30 साल से एक ही आदमी बना रहा है, अगर उस आदमी के आइडि का प्रभारी बनावा, वो पीए है, भूतपूर्व, केंद्रिये, मंत्रियों के पीए आज कॉंग्रेस चला रहे हैं, जिन्नोंने कभी क्लास के मॉनिटर का चुनाव नहीं लड़ा है, क्लास के मॉनिटर का चुनाव कैसे लड़ते हैं, उन पीएस को नहीं पता है, जो टि यह उनका ग्यान हैं यह Congress party चला रहे हैं तो Congress party का ground connect तूट चुका है कारे करता हूं कि जो issues है Congress party नहीं समझ पारी है मतदाता हूं कि जो issues है Congress party नहीं समझ पारी है और तीन कारण तो मैंने बताया मैं सुबे शाम wealth creators को गाली नहीं दे सकता मेरे में उतनी ताकत नहीं है मैं सनातन के विरोध के नारे नहीं लगा सकता और मैं भगवान राम की प्राण प्रतिष्टा में नहीं जाने वाले पापियों के साथ एक शन भी खड़ा नहीं हो सकता यही तो है यही तो इनी लोगों के बारे में तो मैं बोल रहा हूँ जो मौनिटर का चुनाव नहीं लड़ा इस व्यक्ती ने जिसका अपने नाम लिया मौनिटर का पिछले चार पांच बार से राजजी सबा में उनको कॉंगரेस पार्टी से इस व्यक्तीकों कोई मतलब नहीं इसनको अपनी राजी सभा की सीट सुरक्षित करनी है और अगवारों में दो तिन प्रेस के जो जर्नलिस्ट है उनको फोन कर कुरा के अपने छपवाना है बाकि इनका आइडियोलोजिकली कोई कमिट्मेंट नहीं है ना इनको पता है कि जमीनी महत्रुकांक्षा क्या है लोग क्या चाते हैं लोग क्या सुनना चाते हैं कल मैनिफेस्टो दूसरे एक दूसरा आदमी है ये एक तो मैंने बताया दूसरा आदमी जो मैनिफेस्टो जिस ने बनाया अगर उसके आइडिया में दम होता तो बयाल इस पर आती क्या वोई न्यूनितम एन वाई एवाई स्कीम अरे भाई एकी स्कीम को बार-बार नए पैकेज में पैक करने से देश के लोग उसको नहीं खरीद सकते हैं ये कॉंग्रेस पार्टी को समझना पड़ेगा आपको समझ ही नहीं आ रहा है कि देश किस तरब जा रहा है वो ही आप उसी पुराने ढर्रे पे चल रहे हो अब देश का मिजाज, देश का मूड, देश की महतुकांग्शा है, यंग इंडिया की महतुकांग्शा है, हमारी मात्र शक्ती की महतुकांग्शा है सोच कॉंग्रेस पार्टी को समझ नहीं आ रही है वो सोच रहे हैं कि हम जिस तरह पिछले 40 साल से जो दिस तरह की राजनीती करते थे वैसे कर सकते हैं पर no मोदी जी ने राजनीती को एक नया पर्सपेक्टिव दिया है राजनीती को एक जन सेवा से जोड़ा है लोगों की जो aspirations हैं उसको समझ कर उसको पूरा करने का काम किया है जब Congress Party बरधान मंत्री मोधी जी के 2047 के विक्सित भारत का संकल्प का विरोध करती है तो ये Congress Party का मानसिक देवालियापन है Mental Insolvency और Congress Party ऐसे ही दो-तीन लोग जिनका नाम मैंने आपको बताया एक ने Monitor का चुनाव नहीं लड़ा, दूसरा 30 साल से एकी idea को लेके बैठा है तीसरा आदमी जो ticket बाट रहा है उसको उत्तरपरदेश, विहार, जहारकंट, 36 गड़ की अगर एक एक constituency एक साथ बता दे, तो मैं आपको चुनावती देता हूं तो यह इस तरह के लोग जब पार्टी चला रहे हैं, तो पार्टी का मैं आपको कह रहा हूं जिस दिन चुनाव के लोगसभा चुनाव के नतीज़ा आएंगे, मुझे नहीं लगता कि कॉंग्रेस का स्तित्व बचेगा क्विर्स विष्टे महें हूं अभी हो जुझे का मैं ऊटकर सुणाव्या चे क्विर्स अ phenomena कैसी कि अग top कर दो कि से तक एंट कि एंट रह अटक सिर्गण